हेलो दोस्तों, नमस्कार। Bhojpuri Culture के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल पर आपको भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी हुई सारी जानकारी प्राप्त होती है, जैसे कि भोजपुरी फिल्म के फर्स्ट लुक, टीजर, ट्रेलर या फिल्म की रिलीज के बारे में, भोजपुरी एक्टर या एक्ट्रेस के बारे में जानकारी इत्यादि। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो तुरंत मिल सके। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं यश कुमार की आने वाली फिल्म रईसजादा के बारे में। यश कुमार की रईसजादा की शूटिंग रुस्तम अली चिश्ती के निर्देशन में 25 फरवरी से गोरखपुर में शुरू होगी। भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार यश कुमार और लेखक, निर्देशक, निर्माता रुस्तम अली चिश्ती एक साथ नए साल में बड़ा धमाल मचाने की पूरी तैयारी कर चुके हैं। जी हाँ, यश कुमार, रक्षा गुप्ता, पूजा सिंह के साथ नई भोजपुरी फिल्म रईसजादा की शूटिंग रुस्तम अली चिश्ती के निर्देशन में आगामी 25 फरवरी से उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में शुरू होने वाली है। सरस्वती मूवीज वर्ल्ड के बैनर तले बनाई जा रही फैमिली ड्रामा से भरपूर यह फिल्म बिग लेवल पर बनाई जाएगी। इस फिल्म में यश कुमार का लुक और किरदार काफ़ी अलग हटकर दिखेगा, जो कि उनके फैंस और ऑडियंस के लिए सरप्राइज पैक्ड होगा। इस फिल्म के बारे में अधिक जानकारी अतिशीघ्र जारी की जाएगी। फिलहाल फिल्म का प्री प्रोडक्शन द्वारा तीव्रता से किया जा रहा है। फिल्म लेखक, निर्देशक, निर्माता रुस्तम अली चिश्ती ने कहा कि इस फिल्म की कहानी सामाजिक और पारिवारिक परिवेश को ध्यान में रखकर लिखी गई है। यह फिल्म बड़े पैमाने पर काफ़ी महंगे बजट के साथ बनाई जा रही है। मेगा बजट की फिल्म बनाने की वजह यह है कि जब यह फिल्म प्रदर्शित हो प्रदर्शित हो तो दर्शकों को रुपहले पर्दे पर भव्यता दिखे, जिससे मनोरंजन दोगुना हो जाए। और दूसरी वजह यह भी है कि इससे भोजपुरी फिल्मों का स्तर और भी ऊंचा उठेगा। उन्होंने यह भी बताया कि यह फिल्म एक सामाजिक पृष्ठभूमि पर आधारित फिल्म है, जिसे पूरे परिवार के साथ बैठकर देखा जा सकेगा। इस फिल्म की कहानी बहुत अच्छी है, जिससे दर्शकों को मनोरंजन का फुल पैकेज मिलने वाला है। वैसे आजकल यश कुमार मिश्रा जो भी फिल्में कर रहे हैं वो फिल्में बहुत अच्छी हो रही हैं, उन फिल्म की कहानी भी बहुत अच्छी हो रही है। हाल ही में इनकी एक फिल्म का फर्स्ट लुक आउट किया गया, जिसमें एक एक लुगा एक लुगाई एक रजाई तीन लुगाई टू ये पार्ट है इस फिल्म का। ये काफ़ी अच्छी फिल्म होने वाली है और इस फिल्म का ट्रेलर भी जल्दी रिलीज किया जाएगा। तो फिलहाल ये फिल्म की इतनी ही जानकारी हमारे पास थी रईसजादा की। जैसे ही कोई और जानकारी इस फिल्म की मिलेगी, हम दूसरी वीडियो में आपको इस फिल्म की सारी जानकारी उपलब्ध कराएंगे। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कोई सुझाव हो तो कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।